अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे viewers, welcome back to Rubina's kitchen and daily vlogs। तो आज की जो recipe है वो simple chicken का salan या फिर chicken curry भी बोल सकते हो आप। तो बहुत ही simple इंग्रेडिएंट से बनने वाली है ये recipe और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट चलते हैं इसकी recipe की तरफ। तो यहाँ पे मैंने ले लिया था chicken। Chicken को अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है और उसके बाद मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ अदरक लहसुन का paste one T S P sorry one tablespoon के करीब। जो chicken है वो साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम के करीब है और मैंने इसके अंदर एक टेबलस्पून जो है अदरक लहसुन ऐड कर दिया है। दो टेबलस्पून के करीब मैंने यहाँ पे दही, जो थिक वाली दही होती है बिना पानी वाली, वो मैंने ऐड कर ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लिया है और उसके बाद इसमें ऐड कर लेंगे लाल मिर्चों का पाउडर, वो भी मैंने यहाँ पे हाफ़ टेबल स्पून के करीब ऐड कर लिया था। आप जितना तीखा खाते हो उस हिसाब से आपने लाल मिर्च का पाउडर ऐड करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड किया था, तो धनिया पाउडर भी मैंने यहाँ पे जो है हाफ़ टेबल स्पून के करीब ऐड कर लिया था। और उसके बाद मैं इसमें हल्दी ऐड कर लूँगी। हल्दी भी जो है वो मैंने वन टी एस पी के करीब ऐड कर लिया था। बस यही मसाले हैं। और इसके बाद जो मसाला पड़ेगा इसके अंदर वो रहेगा chicken chicken मसाला या फिर मीट मसाला, जो भी आपके पास मसाले हों वो आपने इसमें ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पे एवरेस्ट का chicken मसाला ऐड किया था, वो भी कुछ एक टेबलस्पून के करीब मैंने ऐड किया था। इसीलिए मैंने इसके अंदर कोई गरम मसाला पाउडर ऐड नहीं किया है क्योंकि हम इसके अंदर chicken मसाला ऐड कर रहे थे। उसके बाद मैंने इसे फ़ाइनल मिक्स दे दिया है और इसे रख देंगे हम साइड में तकरीबन आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए। और जब तक हम लोग कुछ कटिंग वटिंग कर लेते हैं तो ज़्यादा कुछ कटिंग नहीं करना है, बस प्याज को ही कट करना है। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ की जो है प्याज ले ली है। इसे हमें जैसे भी चाहो वैसे कट कर लेना, ऐसे कुछ नहीं है कि स्लाइस कट चाहिए या फिर ऑमलेट कट चाहिए, रफली चॉप करना है, थोड़ी बारीक सी चॉप कर लेनी है क्योंकि ये जो chicken है, chicken जल्दी गल जाती है और प्याज गलने में थोड़ी दिक्कत हो जाती है, इसीलिए थोड़ी सी बारीक रखनी है और लेकिन आड़ी टेढ़ी कट करोगे तो भी चल जाएगा। बस उसके बाद प्याज कटिंग के बाद मैंने फटाफट से रख दिया था एक बर्तन, यानी कि एक तपीला मैंने रख दिया था चूल्हे के ऊपर और उसका गैस मैंने ऑन कर लिया था, लेकिन ये ऑन हुआ नहीं था। <laughs> फिर मैंने फिर से इसे ऑन किया और उसके बाद मैंने इसके अंदर राई का तेल ऐड किया। आपको अगर राई का तेल नहीं पसंद है, बहुत से लोगों की कंप्लेन होती है कि राई के तेल से खाना जो है थोड़ा सी बिटर बनता है, यानी कि कड़वा बनता है। तो अगर उसको हम अच्छे से गर्म कर लेंगे धुआं निकलने तक तो उसका जो तेज़पन है, जो उसकी कड़वाहट है, वो ख़त्म हो जाती है। तो उसे अच्छे से गर्म कर लेना है। अगर आपको राई का तेल नहीं इस्तेमाल करना है तो आप नॉर्मल जो भी ऑयल खाते हो वो वाला आपने ले लेना है। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, मैंने उसके बाद इसमें ज़ीरा ऐड कर लिया था। एक जो बड़ी वाली इलायची होती है काली, वो मैंने ऐड कर ली थी और तेज़ पत्ता मैंने ले लिया था दो और उसको मैं अच्छे से मैंने थोड़े देर तक पकने दिया ताकि उसके अच्छे से फ्लेवर बाहर आए और उसके बाद मैंने इसके अंदर ऐड कर ली थी प्याज। तेल जो था वो मैंने तकरीबन चार से पाँच टेबल स्पून के करीब ऐड किया था। और बस प्याज को जो है कलर चेंज होने तक हमने अच्छे से पका लेना है। ये देखिए इस तरीके से जब हो जाए, यानी कि ना ये पूरी तरीके से बिरिस्ता बनना चाहिए, ना ही ये थोड़ी सी कच्ची रहनी चाहिए। बस इस तरीके से जब प्याज का कलर चेंज हो जाएगा तो मैरिनेट किया हुआ चिकन जो है वो हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे और उसको इतने अच्छे से हम भूनेंगे ना ताकि जो कलर है चिकन का वो चेंज हो जाए। बस और कोई मसाले इसमें ऐड नहीं होने हैं। और जब ये राई के तेल में बनती है ना तो बहुत ज़बरदस्त टेस्ट देती है ये वाली चिकन, आप ज़रूर ट्राई करना। बस इसको जब अच्छे से भून लेंगे, मैंने इसे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से इसे थोड़ी देर हाई फ्लेम पे भुना है, थोड़ी देर इसको स्लो फ्लेम करके भुना है। और जब ये अच्छे से कुक हो जाएगा उसके बाद, यानी कि भुन जाएगा, उसके बाद मैंने जो मैंने बाउल के अंदर से मैरिनेट किया था उसमें थोड़े मसाले रह गए थे, तो उसमें मैंने थोड़ा सी पानी ऐड किया, थोड़ा यानी कि तकरीबन हाफ़ कप के करीब मैंने उसके अंदर पानी ऐड कर लिया था और उसे अच्छे से वॉश करके मैंने ये चिकन के अंदर ऐड कर लिया ताकि अब चिकन अच्छे से गल जाए और मसाले भी अच्छे से कुक हो जाए और जो मेन इसके अंदर प्याज है वो गल जाना चाहिए। तो अब मैंने इसका जो गैस है वो थोड़ा हाई रखा है, जब ये थोड़ा सी अच्छे से बॉईल होगा तब मैं इसे स्लो कर लूँगी और एक बार इसे चेक कर लेंगे अच्छे से, फिर से इसे मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके कम से कम हम बारह से पंद्रह मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे कुक होने देंगे। बारह से पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए कि इसका जो पानी है वो पूरे तरीके से सूख गया है, यानी कि अच्छे से ड्राई हो गया। आप चाहो तो ऐसे भी इसे खा सकते हो, लेकिन मुझे इसे करी टाइप में बनाना है तो मैंने इसके अंदर फिर से पानी ऐड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक कप के जितना पानी ऐड कर लिया, यानी जितनी ग्रेवी रखनी है, ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है। बस इसके अंदर मैंने एक कप के जितना पानी ऐड कर लिया। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाएगा तो बस इसका फ्लेम हम कर लेंगे ऑफ़। पहले चेक कर लेंगे चिकन अच्छे से कुक हुई है या नहीं। तो मैं एक चम्मच की मदद से चेक कर लूँगी। ये देखिए बहुत ही अच्छे से जो है चिकन कुक हो गई है, प्याज भी जो है अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो गई है। तो ये रही हमारी फाइनल प्रेजेंटेशन chicken curry की। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होंगी। तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को ज़रूर लाइक करना, ज़रूर शेयर करना और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।